दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। हाजिर हूँ मैं और स्वागत करता हूँ आपका आप ही के अपने चैनल Exam Success Mantra पे। तो दोस्तों, आज हम जो हमारे पास क्या है, फिलॉसफी है। फिलॉसफी में आज तीसरी फिलॉसफी जो कि क्या है, आइडियलिज्म यानी aadarshvad, उसको करने जा रहे हैं। इससे पहले हम क्या-क्या कर चुके हैं? इससे पहले हम कर चुके हैं प्रकृतिवाद और प्रयोजनवाद, जिसके हम पूरे की पूरी थ्योरी देख चुके हैं और उस पर कुछ हम एम सी क्यूज़ भी कर चुके हैं। अब जो हमारे सिलेबस में तीसरी जो दी गई है फिलॉसफी दी गई, वो दी गई आइडियलिज्म, जिसे हम कहते हैं aadarshvad. तो चलिए दोस्तों, समझते हैं क्या होता है aadarshvad और क्या होते हैं aadarshvad के सिद्धांत। देखिए क्या होता है aadarshvad. देखिए जो aadarshvad है अंग्रेजी शब्द आइडियलिज्म का हिंदी रूपांतरण है। तो सबसे पहले क्या है, जो आइडियलिज्म है, आइडियलिज्म का हिंदी रूपांतरण क्या है, aadarshvad. तो देखो अगर मैं आइडियलिज्म शब्द को बोलूं तो जो आइडियलिज्म शब्द है किससे मिलकर बना हुआ दिखाई दे रहा है आपको, आइडिया से मिलकर बना हुआ दिखाई दे रहा है। किससे मिलकर बना हुआ दिखा रहा है, आइडिया। और आइडिया का अर्थ क्या होता है, विचार। अब विचार यानी सोचना, ठीक है, किसी भी चीज़ के बारे में सोचना, वही क्या होता है, विचार होता है, ठीक है। तो इसी को क्या बोला जाता है, विचारवाद या आइडियलिज्म या aadarshvad बोला जाता है, ठीक है। क्या बोला जाता है, aadarshvad या आइडियलिज्म बोला जाता है। यानी आपके मन में जो भी विचार आते हैं, है ना, उन विचारों से मिलकर आप किसी, उन विचारों को फिर सत्य करने के लिए आप कुछ कार्य करते हैं, तो उसी को क्या बोला जाता है, आपका आइडियलिज्म बोला जाता है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ, आइडियलिज्म शब्द आइडिया से बना है जिसका अर्थ होता है विचार। इसी कारण इसे विचारवादी सिद्धांत भी कहा जाता है। यानी विचारवादी यानी जो aadarshvad कहते हैं वो क्या कहते हैं, आपका सोचना इंपॉर्टेंट है। जब आप सोचोगे तो सोचने के बाद ही आप किसी चीज़ के बारे में कार्य करोगे, और जब तक आप कुछ सोचोगे नहीं तो आप कुछ कार्य नहीं करोगे, और कार्य नहीं करोगे तो आप कोई सिद्धांत नहीं बना पाओगे। तो यानी विचारवादियों के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है, विचार है। जब आपके पास विचार होगा उसी के बाद आप कुछ कार्य कर पाओगे। जब तक आपके मन में कोई भी विचार नहीं आएगा आप कुछ भी नहीं करोगे। इसीलिए से क्या बोला जाता है, आइडियलिज्म या aadarshvad या विचारवाद भी कहा जाता है। तो यहाँ से जो आपका क्वेश्चन बन सकता है वो बन सकता है कि ठीक है, जो आइडियलिज्म है, आइडियलिज्म का एक अन्य नाम क्या है, तो आइडियलिज्म का एक अन्य नाम हो गया आपके पास क्या, विचारवाद, ठीक है। क्या हो गया, विचारवाद, ठीक है। तो आइडियलिज्म का दूसरा नाम क्या हो गया, विचारवाद। तो ये आपको ध्यान रखना है, आपसे पूछा जा सकता है। अब देखिए अगली चीज़ आती है हमारे पास, ठीक है। अब देखते हैं हम, यानी अब इसका मेन तत्व देखते हैं। ये तो मैंने आपको समझाया था आइडियलिज्म किससे मिलकर बना, आइडिया से मिलकर बना। आइडिया का अर्थ विचार, यानी विचारवादियों के लिए विचार ही सब कुछ होता है। अब देखिए aadarshvad सर्वप्रथम विचार पर बल देता है, इसके पश्चात पदार्थ पर विचार करता है। यानी जैसे कि मैंने आपको बताया क्या बोलता है, सबसे पहले विचार है। जब विचार आएगा तो विचार के बाद ही आप अन्य चीज़ों पर क्या करोगे, देखोगे या रिसर्च करोगे। सबसे महत्वपूर्ण इनके लिए क्या होता है, विचार होता है। अब देखिए आगे, अब जो आइडियलिज्म के जो मुख्य बातें हैं, मतलब किस किस को मानता है, किस किस चीज़ पर बल देता है और क्या क्या चीज़ इसके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए aadarshvad आध्यात्म पर बल देता है। ठीक है, तो आपसे पूछा जाता है aadarshvad किस पर बल देता है? आध्यात्म पर बल देता है, उसे अंतिम सत्ता मानता है। इसी विचार ने मन को अधिक महत्व देता है। ठीक है, इस विचारधारा ने मन को अधिक महत्व दिया है। तो देखिए आपका aadarshvad किस पर महत्व देता है? एक तो आध्यात्म पर महत्व देता है और आध्यात्मिक सत्ता को ही अंतिम सत्ता मानता है। और इसके अलावा जो aadarshvad होता है किस पर वो देता है? आदर्शवादी विचारधारा किसका महत्व मानती है, किसको मानती है? मन को मानती है। अब देखिए यहाँ पे आदर्शवादी आध्यात्मिक सत्यों मूल्यों को संसार में एक सर्वोच्च स्थान देते हैं। यानी आपसे पूछा जाए कि आदर्शवादी सबसे सबसे ज़्यादा किसे मानते थे, किसे मानते हैं? आध्यात्मिक मूल्य को सर्वोच्च स्थान देते हैं। अब देखिए अगला, ये क्या मानते हैं? aadarshvad मानता है कि मूल्य ही अंतिम है, लक्ष्य की पूर्ति में सहायक होते हैं। यानी ये क्या कहते हैं? मूल्य का मतलब क्या समझा? मूल्य का मतलब क्या हो गया? जो आपके आदर्श है ना, जो आदर्श है वही आदर्श सब कुछ है। और यह आदर्श आपने जो लक्ष्य निर्धारित किया है उस लक्ष्य तक पहुंचाने में आपको सहायता करते हैं। अब देखिए आपसे यहाँ से पूछा जा सकता है कि aadarshvad के प्रवर्तक किसे कहा जाता है? तो जो प्लेटो है, प्लेटो को क्या कहा जाता है? aadarshvad के क्या कहा जाता है? प्रवर्तक कहा जाता है, है ना। प्लेटो क्या थे? एक दार्शनिक थे। तो aadarshvad के प्रवर्तक के रूप में किसे जाना जाता है? प्लेटो को जाना जाता है। अब इसके अलावा हम देखते हैं अन्य महत्वपूर्ण आदर्शवादी विचारक कौन कौन है हमारे पास। देखो डेकार्ट, स्पिनोजा, ठीक है, Leibniz, Berkeley, Kant, Hegel, Schelling, Cummings, Pestalozzi, Froebel आदि पश्चिमी आदर्शवादी विचारक हैं। तो आपको ये सब विचारकों के नाम लिखने हैं। आपसे पूछा जा सकता है, कुछ भी दे देगा आपके पास, चार पांच नाम दे देगा और बोलेगा निम्न में से कौन से आदर्शवादी विचारक हैं, छाटिए। तो कौन कौन से बताए मैंने आपको, एक बार फिर से बता देता हूँ आपको कौन कौन से हमारे पास आदर्शवादी विचारक है। कौन कौन से बताए मैंने आपको। देखिए पहला तो क्या हो गया आपके पास, डेकार्ते होगा, स्पिनोजा हो गया, लाइबनीज हो गया, बर्कले हो गया, कांट हो गया, हीगल हो गया, सेलिंग हो गया, कमेनिंग्स हो गया, पेस्टोलॉजर्स हो गया, फ्रोबल हो गया। ये सारे के सारे क्या है, पश्चिमी आदर्शवादी विचारक है। ये सारे तो पश्चिमी हो गए। अब देखिए इसी प्रकार हमारे पास क्या आते हैं, कुछ भारतीय आदर्शवादी विचारक भी आते हैं। कौन कौन से प्रमुख भारतीय आदर्शवादी विचारक हैं उनको देखते हैं। कौन कौन से हो गए, महात्मा गांधी हो गए, स्वामी विवेकानंद हो गए, महर्षि अरविंद हो गए, रविन्द्रनाथ टैगोर। क्या है, प्रथम प्रमुख भारतीय आदर्शवादी दार्शनिक हैं। चलिए अब हम aadarshvad से जुड़ी हुई प्रमुख परिभाषाओं का अध्ययन करते हैं। देखिए पहले, ठीक है, सत्य शिवम सुंदरम निरपेक्ष गुण है जिसे प्रत्येक अपनी आवश्यकता आवश्यक के कारण उपस्थित और वह अपनी आप में वांछनीय है। किसने कहा था? जे एस रॉस ने कहा था। देखिए इन्होंने क्या कहा था, यानी सत्यम शिवम सुंदरम क्या है, aadarshvad के निरपेक्ष गुण है। सत्यम शिवम सुंदरम का अर्थ क्या हो गया, सत्य बोलना, ठीक है, शिवम यानी जो संसार की रचना करने वाले हैं, ठीक है, वही क्या है, अपने आप में सर्वोत्तम है। तो जो यानी जो सत्यम शिवम सुंदरम का गुण है वो किससे संबंधित है, आपका aadarshvad से संबंधित है। ये किसने कहा था आपके पास, जे एस रॉस ने कहा था। अब अगला आता है आपके पास, aadarshvad मनुष्य के आध्यात्मिक पक्ष पर बल देता है, ठीक है। इसका कारण यह है कि मनुष्य और जीवन सबसे महत्वपूर्ण पक्ष है आध्यात्मिक मूल्य, ठीक है। देखिए क्या कहता है, aadarshvad मनुष्य के आध्यात्मिक पक्ष पर बल देता है। इसका कारण यह है कि आध्यात्मिक मूल्य मनुष्य के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण पक्ष है। ये किसने कहा था? ये कहा था आपका हेंडरसन ने। किसने कहा था ये? हेंडरसन ने कहा था। आपको ये भी याद रखना है, ठीक है, कि मनुष्य के जीवन में कौन सा महत्वपूर्ण पक्ष है? आध्यात्मिक पक्ष महत्वपूर्ण होता है। और ठीक है, ये क्या मानता है? आध्यात्मिक पक्ष को सर्वोच्च मानता है। ऐसा किसने कहा था? हेंडरसन ने कहा था। चलिए अब अगले आदर्शवादी विचारक आते हैं हमारे पास। अगले विचारक को देखते हैं हम, जे एस रॉस। रॉस की एक और देखी थी हमने ऊपर, सत्यम शिवम सुंदरम, ठीक है, ये किसका है? ये भी किसने कहा था? जे एस रॉस ने कहा। देखिए आध्यात्मवादी दर्शन में बहुत और विविध रूप है, ठीक है, पर सबका आधारभूत तत्व यही है कि संसार का उत्पादन का कारण क्या है? मन या आत्मा है, वास्तविक सत्य मानसिक स्वरूप है, ठीक है। तो यानी इन्होंने क्या कहा कि aadarshvad के बहुत रूप है, लेकिन जितने भी aadarshvad के रूप है सभी क्या कहते हैं कि क्या है हमारे जो संसार के उत्पादन का कारण क्या है? मन है। और जो ठीक है वास्तविक सत्य क्या है? मानसिक स्वरूप है। किसने कहा था ये? जे एस रॉस ने कहा था। चलिए अब हम देखते हैं aadarshvad के प्रमुख सिद्धांत, यानी इन्होंने क्या क्या इनके सिद्धांत हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। पहला सिद्धांत आता है हमारे पास, पहला सिद्धांत है हमारे पास, चलिए देखिए aadarshvad का जो पहला सिद्धांत है, पहला सिद्धांत क्या है हमारे पास? आध्यात्मिक सिद्धांत। पहला सिद्धांत हो गया आपके पास आध्यात्मिक सिद्धांत। आध्यात्मिक सिद्धांत के अंतर्गत क्या कहता है ये, ठीक है, देखिए आध्यात्मिक जगत का सिद्धांत, यानी आदर्शवादियों ने जगत को दो भागों में बांटा है, एक तो आध्यात्मिक जगत है और एक क्या है? भौतिक जगत है। किसने aadarshvad को आपसे पूछा जाता है किसने संसार को दो जगतों में बांटा है, तो किसने बांटा है दो भागों में, ठीक है, आध्यात्म आदर्शवादियों ने बांटा है। किसने बांटा है? आदर्शवादियों ने। एक को क्या बोला उन्होंने? आध्यात्मिक जगत बोला, दूसरे को क्या बोला उन्होंने? भौतिक जगत बोला। इनके अनुसार आध्यात्मिक जगत क्या है? सत्य है। भौतिक जगत क्या है? मिथ्या मात्र है। यानी इन्होंने क्या आध्यात्मिक जगत यानी जो भगवान या मन से संबंधित जगत है वही क्या है? सत्य है। बाकी जो भौतिक जगत है यानी जो आपको दिखाई दे रहा है वो ठीक है, अलग अलग प्रकार के व्यंजन, कपड़े, मकान, लग्जरी चीज़ें, ये सारी की सारी क्या है? मिथ्या मात्र है। यानी ये केवल क्या है आपके लिए दिखावा मात्र है, इनसे आपको कुछ भी प्राप्त होना नहीं है। अगर आपको अपने जीवन का लक्ष्य प्राप्त करना है तो आपको आध्यात्मिक जगत को समझना होगा। भौतिक जगत तो आपको क्या है, केवल दिखावा है, आपको अपने चंगुल में फंसाने वाला है। अगर आपको इस जीवन का सत्य समझना है, लक्ष्य समझना है, तो आपको आध्यात्मिक जगत को समझना आवश्यक होगा। अब देखिए अगला, aadarshvad की मान्यता है कि विश्व का क्रम नृत्य एवं आध्यात्मिक सत्यता के देश काल एवं प्रकटीकरण के कारण चलता है। किसने कहा था? हॉर्नी ने कहा था। यानी ये क्या कहना चाह रहे हैं, यानी जो ये समस्त विश्व है, समस्त विश्व किसके द्वारा संचालित हो रहा है? आध्यात्मिक जगत की सत्यता के कारण ही संचालित हो रहा है। अगर आप इस जगत से आध्यात्मिक सत्यता हटाए तो ये जगत संचालित नहीं हो पाएगा। ये किसका कहने का अर्थ है? ये कहा था आपका हॉर्नी ने कहा था। चलिए अब देखते हैं हम आगे, पदार्थ के आपेक्ष विचार का सिद्धांत। भौतिक जगत की प्रत्येक पदार्थ के आपेक्ष विकास का सिद्धांत।
हम्म, ठीक है, अब देखते हैं हम क्या कहा, पदार्थ के अपेक्ष विचार का सिद्धांत। इसका अर्थ क्या होता है? भौतिक जगत की प्रत्येक वस्तु का हमारे दिमाग में एक विचार होता है। भौतिक वस्तु की अपेक्षा विचार अधिक महत्वपूर्ण होता है। ये क्या कहता है कि हम जो भी वस्तु अपने आसपास देख रहे हैं उन सब वस्तुओं से संबंधित हम क्या बनाते हैं, अपने मन में विचार बनाते हैं। और इनका कहने का अर्थ क्या है, जो विचार हैं वो उस वस्तु से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जब तक हम उस वस्तु के बारे में विचार नहीं लाएंगे तब तक हम उस वस्तु को भी ठीक से समझ नहीं पाएंगे। यानी इनका कहने का अर्थ क्या है कि किसी भी वस्तु से अधिक महत्वपूर्ण क्या है, उस वस्तु के बारे में जो विचार हमारे मन में आते हैं। तो आपसे पूछा जाता है कि विचारों को अधिक महत्वपूर्णता कौन देता है, कौन देता है आपका आइडियलिज्म देता है। अब देखिए विचार अंतिम एवं विचार अंतिम एवं सार्वभौमिक महत्व वाले होते हैं। किसने कहा था आपका? ये कहा था आपका प्लेटो ने कहा था। अब आते हैं जड़ प्रकृति की अपेक्षा मनुष्य को महत्व का सिद्धांत। देखो यह क्या कहता है, यह मनुष्य को अधिक महत्वपूर्ण मानता है क्योंकि मनुष्य में विचार करने का तथा अनुभव करने और रचना करने की क्षमता होती है। या क्या ये क्या कहते हैं, जो हमारे आसपास वस्तु हैं उन सभी वस्तुओं, चाहे आपके पास हीरा या कितनी से भी कितनी महत्वपूर्ण या क्या हो, आ, बहुत अधिक मूल्य की वस्तु हो, उन सभी अधिक से अधिक मूल्य की वस्तुओं से भी महत्वपूर्ण कौन है आपका? मनुष्य महत्वपूर्ण है। क्यों मनुष्य महत्वपूर्ण है? क्योंकि मनुष्य के पास विचार करने, अनुभव करने और रचना करने की क्षमता होती है। ऐसे कौन कहते हैं? ऐसे कहते हैं आपके आध्यात्मवादी इस तरीके का विचार रखते हैं अपने प्रति। चलिए अब देखते हैं हम आगे। अगला आता है आध्यात्मिक मूल्यों का सिद्धांत। ठीक है, तो सत्यम शिवम सुंदरम इनके आध्यात्मिक मूल्य हैं। ईश्वर से साक्षात्कार करने के लिए इन मूल्यों को जानना आवश्यक है। तो यानी जो सत्यम सत्यम शिवम सुंदरम ये किसके आध्यात्मिक मूल्य हैं? ये आदर्शवादियों के आध्यात्मिक मूल्य हैं। और अभी मैंने आपको इससे रिलेटेड ऊपर कथन भी बताया था कि जो सत्यम शिवम सुंदरम है उससे क्या क्या कहते हैं आप, ठीक है, वही क्या आपका aadarshvad है। ऐसा किसने कहा था आपके पास? जे एस रॉस ने कहा था। अभी मैंने आपको ऊपर बताया भी था ये कथन किसका था आपके पास? जे एस रॉस का। किसका था? जे एस रॉस का। चलिए अब अगले चलते हैं हम। अगला आता है आपके पास मन का महत्व। अगली चीज़ क्या आती है आपके पास? मन का महत्व। अब मन का महत्व क्या है इसको समझते हैं। देखिए मन का महत्व, देखिए क्या कहते हैं, ये बाह्य संसार की अपेक्षा आत्मा या मन को अधिक महत्व देते हैं। सत्य की प्राप्ति भौतिक जगत में संभव नहीं है, अतः मन aadarshvad का महत्वपूर्ण आधार है। ये क्या कहते हैं, अगर आपको सत्य जानना है तो आप इस जो क्या है आपका भौतिक संसार यानी आपके आसपास जो मोह माया है उस मोह माया में रहते हुए आप सत्य को नहीं जान सकते। अगर आपको सत्य जानना है तो आपको भौतिक जगत को छोड़ना होगा, तभी आप सत्य को जान पाएंगे। चलिए अब चलते हैं हम आगे। देखिए जगत का आधार मन है, यह यांत्रिक नहीं है। किसने कहा था आपके पास? डॉक्टर सिन्हा ने कहा था। क्या कहा था कि जगत का आधार क्या होता है? मन होता है।
चलिए अब व्यक्ति के विकास का सिद्धांत। देखिए जितने भी आपके पास फिलॉसफीज आई हैं, सारी की सारी फिलॉसफी किसको, व्यक्ति के विकास को तो महत्व देती हैं, तो उसी प्रकार जो आपके पास aadarshvad है वो भी व्यक्ति के विकास को महत्व देता है। देखिए क्या कहते हैं, व्यक्ति के विकास का अर्थ आध्यात्मिक पूर्णता की प्राप्ति है। यह व्यक्ति के विकास के साथ साथ सामाजिक और विकास पर भी बल देता है। तो इनके अनुसार, किन के अनुसार, आदर्शवादियों के अनुसार व्यक्ति के विकास का अर्थ क्या हो गया, व्यक्ति के विकास का अर्थ हो गया उसका आध्यात्मिक विकास करना या उसकी आध्यात्मिक पूर्णता प्रदान करना ही को क्या कहते मानते हैं, ये व्यक्ति का विकास मानते हैं। अब देखते हैं, मानव सबसे अधिक मूल्यवान वस्तु है तथा ईश्वर की श्रेष्ठतम कृति है। किसने कहा था, जे एस रॉस ने कहा था। तो ठीक है दोस्तों, आज हम क्या पढ़ चुके हैं, aadarshvad क्या होते हैं उससे संबंधित परिभाषाएं देख चुके हैं, aadarshvad के प्रमुख सिद्धांत देख चुके हैं। अब हम देखेंगे aadarshvad ke uddeshy देखेंगे, फिर हम देखेंगे aadarshvad के अनुसार पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, aadarshvad के अनुसार विद्यालय, aadarshvad के अनुसार शिक्षक। तो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ जो कुछ मैंने पढ़ाया आपको समझ में आया होगा। ठीक है, इसी तरीके से आप, और अगर आपको, हाँ एक बात और बता दो, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता तो मैं आप हमेशा कहता हूँ जो चीज़ें समझ में नहीं आते आप तुरंत कमेंट कर दीजिए, आपकी समस्या का समाधान करने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए और हमारे चैनल Exam Success Mantra से जुड़े रहिए।